हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल सो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि आप कर्लर आइंदन की हेल्ब्स के अपने बालों को कर्ल कैसे कर सकते हो वीडियो हेल्फ लगेगी प्लीस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा तो चलिए स्टार्ट करने चाहिए आपके बालों में कोई भी आईल नहीं लगाना चाहिए तो आप कर्लिंग करने के सबसे में चोटा-छोटा सेक्जन लेकर बालों को करें तो यहां पे मैं नीचे की तरफ कर्ल्सी कर्ल करनाें मैं त kicking कृब्स करना मेरे गर के पास पालर है फेस एंड ग्रेज वहां से मैंने ये कर्टिंग भी करवाई है इसकी वीडियो भी मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी अगर आप उनसे कोई भी हेस्टाइल जो हेर कर्टिंग जा कुछ भी करवाना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका नमबर दे दूँगी इस पालर की जो सर्विसीज है वो काफी जरा अच्छी है और इनका जो प्राइज है वो भी काफी जरा रीजनेबल है कर्ल करना फ्रेंट्स काफी जरा इज़ी है आप स्टेटन की हैब से भी कर्ल कर सकते हो बट यहां पे कर्लर का यूज़ किया उन्होंने आपको नीचे की तरफ से थोड़ा सा सेक्षल लेना है जो कर्लर मिशीन है उसमें थोड़ा सा आपको बालों को फोल्ड करते जाना है और 15 टू 20 सेकंड की रखना है तो काफी इज़ी से आपके बाल कर्ल हो जाएंगे इससे अगर आपके बाल इतने जारा स्टेट नहीं है तो आपके बहुत जारा जलदी कर्लों सो जाएंगे बट मेरे बाल काफी जारा स्टेट है इस पॉलर की सर्विसर्ड फॉंस काफी जारा आच्छी है मैंने याँ से करटिंग भी करवाई है वो भी वीडियो में आपके साथ जरूर शेयर करूंगी तो आप देख सकते हैं उन्होंने थोड़ा सा सेक्षन लिया है नीचे की तरब से और कलर में इस तरीके से फोल्ड कर रहे हैं और 15-20 सेकंड के लिए आप रखें तो काफी अच्छे से आपके बाल करल हो तो आप देख सकते हो कितना जरा ईज़ी है ज़स्ट 15-20 सेकंड ही लगते हैं तो आपके बाल एजली करल हो जाते हैं आप उनका मैथट देख सकते हो कितनी ज़्यादा प्यारे करल्स लग रहे हैं फ्रेंट्स मेरे बाल नेच्छली काफी जरा स्टेट है मैंने कभी भी आने के कारणी करल्स करवा रही हूं अगर आप उनसे हेर कटिंग, हेर कल्रिंग कुछ भी करवाना चाहते हो तो मैं डिस्किप्शन बॉक्स में उनका नमबर दे दूँगी आप जरूर चेक आट करें उनकी सर्वसिस काफी जरा अच्छी है प्राइस भी काफी जरा उनके क कम में तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो कितना जरा इजी है कर्ल्स करना अगर आप हेर स्पाज और हेर कल्रिंग भी करवाना चाहते हो तो आप उनसे कॉंटेक्ट कर सकते हो तो आप देख सकते हो 15-20 सेकंड के लिए आपको अपने बालों को फोल्ड करके रखना पड़ता ह तो काफी जरा इजली कर्ल्स हो जाते हैं फ्रेंट्स कर्ल्स काफी जरा अच्छे लगते हैं आपके बालों में आपके बाल इंस्टेंटली वॉल्यूम नाइज हो जाते हैं जो हम स्ट्रेटनिंग करवाते हैं उससे तो हमारे बाल काफी जरा स्ट्रेट तो लगते हैं बट हमारे बालों में कोई भी volume नहीं आता बट curls से आपके बाल काफी ज़रा volume nice लगते हैं आपके बालों में एक natural सा volume आ जाता है काफी ज़रा अच्छे लगते हैं आपके बाल अगर आप party वगरा में जाते हो तो आप curls ज़रूर ट्राय करें काफी अच्छा इसका लुक काता है आपके बाल काफी ज़रा shiny भी लगते हैं आप जाहे तो straightener की help से भी curls कर सकते हो उससे भी काफी ज़रा easily curls हो जाते हैं तो आप देख सकते हो मेरे बाल काफी ज़रा straight है तो curls एक बार में नहीं हो रहे हैं दूसरी बार में थोड़े से curls हो रहे हैं 15-20 seconds के लिए आपको अपने बालों के इस तरीके से रखना पड़ता है fold करके तो काफी ज़रा easy से आपके बाल curl हो जाते हैं लुक भी काफी ज़रा अच्छा है आपके बाल काफी ज़रा volume nice लगते हैं मैंने कभी भी कर्ल्स अपने बालों में नहीं करवाए फर्स टाइम मैं करवा रही थी तो इसका लुक काफी ज़रा अच्छा है कुछ different मैंने try किया है तो friends आप देख सकते हैं उनका method कितना ज़रा easy है just 2-3 steps होते हैं जिनको आपको follow करना पड़ता है और आपके बाल कितने ज़रा volume nice लगते हैं जब भी आप curl करें सबसे पहले अपने बालों पे कोई भी heat protecting spray लगा लें इससे आपके बिल्कुल बार damage भी नहीं होगे आपके बालों में एक natural ती shine भी आ जाएगी आपके बाल काफी ज़रा volume nice भी लगेंगे friends straightening से हमारे बाल इतने ज़रा volume nice नहीं लगते बट curl से हमारे बाल में काफी ज़रा volume आ जाता है हमारे बाल काफी ज़रा glossy लगते हैं तो आप जब भी कोई party function में जाए तो curling ज़रूर ट्राय करें आपके बाल काफी ज़रा volume nice लगेंगे क्थार काफी ज़रा आ एंब सब्ल 17иля करें मद्दू ऑगें ज़रा प्मेपें ल प्राइंगे अभी ज़रा है चित लगते हैं तो आ रखम प्री । हमारा है तो आ के लगेंmy जरे छूG झाल झाल तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कितने जारा प्यारे कर्ल्स लग रहे हैं काफी जारा अच्छा लूप काया है आप चाहें तो ऊपर की तरफ से भी कर्ल्स डल वा सकते हो बट मैंने नीचे की तरफ से इस कर्स डल वाए हैं इससे भी काफी ज़ा अश्वानुज़ लूक आता है तो फ्रेंड आप देखसे तो कितनी ज़ाओ इजली और जाते हैं थोड़ा से टाइम लगता है कर्ल्स डालने को और इसका लुक भी काफ़ी ज़रा अच्छा आता है जस्ट दो तीन ही स्टेप होते हैं जिन्हों आपको फॉलो करना पड़ता है बट फ्रेंड्स आप दियान से कर्ल्स करें आपके हैथ कई जलना जाएं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फाइनल लो कितना ज़रा अच्छा आया है उन्होंने मेरे कर्ल्स थोड़े से एक होल दिये हैं इससे काफ़ी ज़रा मैसे भी लुक आया है और मेरे हेर्स काफ़ी ज़रा वॉल्यूम नाइज भी लग रहे है अगर आप कोई पार्डि फंक सकते हैं तो फ्रेंड्स से थी आज की वीडियो वीडियो हेलफुल लगेगी प्लीज वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलती हूं मैं आप सब नेक्स वीडियो में धैंक्यू बाइ हुआ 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 है